हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में आपको हम बताएंगे एक से पाँच तक के सभी क्वेश्चन का आंसर कैसे हम निकालेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है साइन टू एक्स, इसका हमें समाकलन करना है साइन टू एक्स का। तो सबसे पहले इसके लिए फार्मूला होता है, साइन एक्स का फार्मूला क्या होता है, साइन एक्स डी एक्स, इसका समाकलन होता है माइनस कॉस एक्स। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ और याद रखना है कि जब हम अवकलन करते हैं साइन टू एक्स का तो ये आता है कितना है, साइन टू एक्स का अवकलन हम करते हैं तो d upon d x into sine two x, तो ये आता है क्या, साइन टू एक्स का हो जाता है कॉस टू एक्स, यहाँ पर टू एक्स निहित होता है तो यहाँ पर इसमें हम टू का गुणा कर देते हैं, यानी कि हमारा ये आ जाता है टू कॉस टू एक्स। लेकिन यहाँ पर इसका उल्टा होगा, इसमें अगर गुणा के जहाँ निहित रहेगा वहाँ पर हमें गुणा नहीं करना है बल्कि हमें भाग करना है। तो इसका हम सबसे पहले इंटीग्रेशन कर देंगे sine two x d x, तो ये क्या हो जाएगा, साइन एक्स का माइनस कॉस एक्स होगा, तो यहाँ पर साइन टू एक्स है तो माइनस कॉस टू एक्स होगा, लेकिन यहाँ पर टू एक्स निहित है तो हमें गुणा नहीं करना है सम अवकलन की तरह, हमें अवकलन की तरह यहाँ पर गुणा नहीं करना है, हमें यहाँ पर भाग कर देना है और यहाँ पर प्लस सी कर देना है। ये सभी क्वेश्चन में सी रखना है और यही इसका आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है कॉस थ्री एक्स, समाकलन जो है ये अवकलन का जस्ट उल्टा होता है, चिन्ह भी उल्टा होता है। जैसे हम अगर अवकलन की बात करें तो कॉस एक्स का अवकलन क्या होता है, माइनस साइन एक्स, लेकिन इसका यहाँ पर उल्टा होगा, कॉस एक्स का समाकलन क्या होगा, साइन एक्स, लेकिन यहाँ पर चिन्ह क्या होगा, यहाँ पर चिन्ह पॉजिटिव ही होगा। तो यहाँ पर ये कॉस थ्री एक्स है तो हम इसे ऐसे लिख देंगे cos three x d x equal to क्या हो जाएगा, कॉस थ्री एक्स का हो जाएगा साइन थ्री एक्स, लेकिन थ्री एक्स निहित है तो हमें थ्री एक्स का भाग कर देना है थ्री एक्स का अवकलन करके। तो थ्री एक्स का अवकलन होता है सिर्फ थ्री, तो हम इसे भाग कर देंगे थ्री से और यहाँ पर प्लस सी, यहाँ पर हमें इसे लिखना है, हर क्वेश्चन में प्लस सी ज़रूर रखना है, यही आपका आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है ई पावर टू एक्स, इसका हमें समाकलन करना है, तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं integration e power two x, और आपको पता है समाकलन हो या अवकलन हो ई पावर एक्स का ई पावर एक्स ही होता है, तो यहाँ पर हम इसे लिख देंगे ई पावर टू एक्स, लेकिन यहाँ पर टू एक्स निहित है तो हम इसे टू का भाग दे देंगे और प्लस सी रख देंगे, यही इसका आंसर हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन है ए एक्स प्लस बी का होल पावर होल स्क्वायर है। तो इसका हमें अवकलन करना है। तो सबसे पहले इसके लिए एक सूत्र आपको याद रखना है, ये एक्स पावर एन के रूप में है, तो आपकी किताब में दिया गया है 306 पेज पे, ये 306 पेज है, आपकी किताब में दिया गया है ये समाकलन का सूत्र, एक्स पावर एन का सूत्र दिया गया है, आपको इसे याद करना है। X power n d x क्या होता है, ये होता है x power n plus one upon n plus one plus c. अगर हम उस टाइप से करेंगे, ये जो दिया गया है आपकी किताब में x power n d x, ये फार्मूला है, चूँकि x power n d x equal to होता है x power n plus one, इसमें एक जोड़ देना है और इसका ही भाग दे देना है, इसका पूरा का एन प्लस वन का हमें भाग देना है और प्लस सी रख देना है। तो हम इसका यूज करेंगे यहाँ पर। तो ये पूरा हमें आपको मानना है कि ये एक्स है, एक्स का पावर एन यानी कि एन यहाँ पर टू है, तो हमें इसे ऐसे ही रखना है। तो यहाँ पर हो जाएगा, हम इस फार्मूले पर रखेंगे तो एक्स के स्थान पे यहाँ पर है a plus a x plus b, तो हमें यहाँ पर रख देना है a x plus b, a x plus b, और इसका यहाँ पर पावर टू है, टू में हमें एक ऐड कर देना है, टू में एक ऐड कर देंगे हमारा हो जाएगा थ्री, और यहाँ पर थ्री का हमें भाग दे देना है और प्लस सी रख देना है, यही इसका आंसर हो जाएगा बहुत ही सिंपल तरीके से। पांचवा क्वेश्चन है sine two x minus four e की पावर थ्री एक्स। तो साइन टू एक्स अभी हम निकाल चुके हैं पहले सवाल में, ये आता है क्या, इसका integration sine two x d x minus four e की power three x d x. तो हम साइन टू एक्स का निकाल चुके हैं, क्या आता है, ये आता है one by two cos two x, इसका ये आता है। और यहाँ पर माइनस फोर ई की पावर थ्री एक्स है, तो इसका अवकलन भी ई पावर थ्री एक्स होगा, लेकिन थ्री एक्स यहाँ पर निहित है, इसका समाकलन मतलब थ्री एक्स होगा, लेकिन यहाँ पर थ्री एक्स निहित है तो हमें यहाँ पर थ्री एक्स का सम अवकलन का भाग देना है, यानी कि सिर्फ थ्री से भाग दे देना है और यहाँ पर प्लस सी रखना है, और इस, यही इसका आंसर हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर।